Hello everyone, my name is Munni Kumari from MGSS Darvanga. I am going to teaching mathematics for class LKG. Do exercise big and small. आईए बच्चों, अब हम आप लोगों को बताते हैं big and small के बारे में. बिग, P-I-G, बिग मिन्स होता है, बड़ा. और S-M-A-L-L, small, small मिन्स होता है, छोटा. तो बिग यानि बड़ा, big मिन्स बड़ा, और small मिन्स छोटा. बड़े सी चीज़ को अमनों big बोलते हैं, चोटे सी चीज़ को small बोलते हैं. जैसे फ्रूट फ्रूट मिस फल होता है और फल में कोई फल बड़ा होता है कोई फल छोटा होता है जैसे वाटरमेलन वाटरमेलन एंड एपल वाटरमेलन फ्रूट बहुत बड़ा होता है और एपल छोटा होता है जैसे ये रहा वाटरमेलन और ये है apple तो दोनों में difference है ये बड़ा है और ये है छोटा ये हो गया big food और ये हो गया small food ठीक है? अम होता है animals animals means जानबर और जानबर में cow, cow means guy, गाई होता है बड़ा और cat, cat होता है छोटा, छोटा होता है cow, और cat दोनों में difference है cow बड़ा है और cat छोटा है ठीक है? fruit, आप लोग समदें fruit में कौनसा fruit बड़ा होता है कौनसा fruit छोटा होता है इस तरह animals में animals में कौनसा animals बड़ा होता है और कौनसा animals छोटा होता है ठीक है? अब आए things यानि कि बस्तू foot ball foot ball और ball जोनों में difference है foot ball हो गया बड़ा जिसको हम लोग जैसे volleyball, जैसे foot से उसको kick करते हैं वो हो गया foot ball और ball, ball हो गया छोटा जिसको हम लोग बच्चे लोग bag से, बड़े भईया लोगी bag से ही उसको मारते है, वो हो गया ball, वो छोटा ball होता है और foot ball, जिसको लोग पैर से मारते हैं जिसको volleyball खेलते हैं basketball होता है, वो होता है foot ball यानि कि big ball और जिसको बैर से लोग करते हैं वो होता है small ball Thank you जिसको मारते हैं